प्रोसीजर उसका कि किस तरह से हम अम्बिलिकस के नीचे जो है थ्री सेंटीमीटर जो है वर्टिकल इंसिजन देते हैं और फिर उसमें हम कैथेटर जो है वो डायलाइजिंग कैथेटर डालते हैं और फिर हम जो है उसमें फिर वन एम एल जो है वो नॉर्मल सलाइन डालते हैं और जो भी फ्लूइड होता है उसको ड्रेन करते हैं। अगर उसमें से ब्लड आ रहा है, देखिए क्राइटेरिया क्या है पॉजिटिव फाइंडिंग के लिए कि जो है ना असाइटीज़ अगर कोई भी इनमें से फीचर प्रेजेंट है ना, इसका मतलब कोई ना कोई मसला चल रहा है, वो हम देख लेते हैं। ये यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए अगर हमें हमने जो है वो कैथेटर डाला है और उसमें क्या हो रहा है, ट्वेंटी एम एल जो है ना ब्लड आ रहा है, या फिर बच्चों के अंदर टेन एम एल ब्लड आ रहा है, या इसके अलावा हमने उसमें से देखा कि आर बी सीज़ कितने हैं उसमें, तो वो हंड्रेड थाउजेंड थे या W B Cs five hundred थे, और हमें जो है वहाँ पे फूड पार्टिकल्स मिल रहे हैं या बाइल बैक्टीरिया मिल रहे हैं, या फिर हमें एमाइलेज लेवल जो है वो one seventy five international unit पर एम एल से ज़्यादा मिल रहा है, या बिलीरुबिन का लेवल हमें रेज्ड मिल रहा है zero point one zero one milligram per decilitre. तो ये सारी चीज़ें जो है R B Cs, W B Cs, amylase, bilirubin, bacteria और फूड पार्टिकल्स, बाइल और इसके अलावा gross blood twenty M L, ये सारी चीज़ें अगर हमें मिल रही हैं ना, इसका मतलब कोई ना कोई मसला चल रहा है और हमने उसको देखना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखें कि ये जो है ना चीज़ है कि इसमें आपको डिस्टिंग्विश किया हुआ है कि इसको तीन चीज़ों को कि DPL, फास्ट और CT Scan में क्या डिफरेंस है, इनके एडवांटेजेस क्या हैं, डिसएडवांटेजेस क्या हैं, इंडिकेशंस क्या हैं। सबसे पहले देखें जो है DPL जो है इसमें क्या होता है, अर्ली डायग्नोसिस होती है, फास्ट में भी अर्ली डायग्नोसिस होती है। DPL हम जो है रैपिडली परफॉर्म करते हैं, 98% सेंसिटिव होता है, ये हमें बाउल इंजरी के बारे में बताता है। और जो हमारा फास्ट है वो नॉन इन्वेसिव है, जबकि DPL जो है वो इन्वेसिव है, इस वजह से उसका ये डिसएडवांटेज है DPL का, ठीक है। फास्ट जो है ये भी परफॉर्म किया जाता है रैपिडली, रिपीटेबल है और 97% सेंसिटिव है, ऑलमोस्ट उतना ही है, ठीक है। और इनके जो है वो डिसएडवांटेजेस क्या हैं, DPL देखें इन्वेसिव है और ये जो है अगर डायफ्राम पे इंजरी है या रेट्रोपेरिटोनियल को इंजरी है तो उसको डिटेक्ट नहीं कर सकता। फास्ट जो है वो ऑपरेटर डिपेंडेंट है, जैसे अल्ट्रासाउंड होता है ये वैसे ही है, ऑपरेटर डिपेंडेंट है और बाउल गैस और सबक्यूटेनियस एयर डिस्टॉर्शन हो जाती है इसमें, ठीक है। उसके बाद जो है आ जाता है कि ये डायफ्राम, बाउल और पैंक्रियाटिक इंजरीज़ को मिस कर देता है, ठीक है। तो DPL जो है और फास्ट उनमें क्या डिफरेंस है कि फास्ट जो है इन्वेसिव नहीं है, DPL invasive है। दोनों में अर्ली डायग्नोसिस होता है, दोनों जो है रैपिडली परफॉर्म किए जाते हैं, दोनों की सेंसिटिविटी बहुत अच्छी है, ठीक है। बाउल इंजरी के लिए हम क्या करते हैं, DPL करते हैं, जब फास्ट जो है वो बाउल इंजरी को डिटेक्ट नहीं कर सकता। पैंक्रियाटिक इंजरीज़ के लिए फास्ट यूज़ नहीं होता, जबकि डायफ्राम को या रेट्रोपेरिटोनियम जो है वो दोनों मिस कर देते हैं। और इसके अलावा जो है टाइम कंज्यूमिंग है थोड़ा सा DPL, जबकि फास्ट जो है वो मतलब दोनों ही रैपिडली परफॉर्म किए जाते हैं।
लेकिन फास्ट जो है वो वैसे भी फास्ट है। उसके बाद जो है इंडिकेशंस क्या हैं DPL के, अगर अनस्टेबल ब्लंट ट्रॉमा है या पेनिट्रेटिंग ट्रॉमा है तो हम DPL करते हैं, और अनस्टेबल ब्लंट ट्रॉमा है तो हम फास्ट करते हैं, पेनिट्रेटिंग ट्रॉमा में DPL करते हैं। CT Scan का क्या है इन सब में कि ये मोस्ट स्पेसिफिक है फॉर इंजरी। अगर हीमोडायनेमिकली अनस्टेबल पर्सन है तो उसमें फास्ट और DPL से काम चलता है क्योंकि they are rapid. CT Scan जो है ये हम तब करते हैं जब पेशेंट हीमोडायनेमिकली स्टेबल है, क्योंकि ये मोस्ट स्पेसिफिक है फॉर इंजरी। इसकी सेंसिटिविटी भी हाई है, ये भी नॉन इन्वेसिव है जस्ट लाइक फास्ट। उसके बाद क्या है, लेकिन CT Scan का नुकसान ये है कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, टाइम कंज्यूमिंग है। इसमें भी बाउल, डायफ्राम और पैंक्रियाटिक इंजरीज फास्ट स्कैन की तरह डिटेक्ट नहीं हो सकती, और मसला इन DPL और फास्ट में ट्रांसपोर्ट की रिक्वायर्ड नहीं होता, जबकि CT Scan में हमें पेशेंट को उठा के उधर लेके जाना पड़ता है जहाँ पे CT Scan है। फिर जो है CT Scan जो है वो स्टेबल ब्लंट ट्रॉमा के लिए है। देखिए फास्ट और DPL हीमोडायनेमिकली अनस्टेबल के लिए है, CT Scan stable के लिए होता है और पेनिट्रेटिंग ट्रॉमा के लिए। उसके बाद देखें Triage. Triage क्या होता है? It is a process of determining the priority of patients treatment and based on severity of their condition. ठीक है, ये आपने पहले भी पढ़ा हुआ है, बहुत दफ़ा पढ़ा हुआ है, फोरेंसिक में पढ़ा हुआ है, कम्युनिटी मेडिसिन में पढ़ा हुआ है। जो आपका डिज़ास्टर मैनेजमेंट वाला था उसमें हम क्या करते थे कि पेशेंट्स को, जो आपके पास पेशेंट्स आ रहे हैं उनको प्रायोरिटी वाइज आपने रखना है। ये नहीं है कि एक बंदा बिल्कुल मरने वाली स्टेज पे है और बिल्कुल मर रहा है, मतलब उसमें कोई चांसेस नहीं है बचने के, और उसके ऊपर आप टाइम वेस्ट कर रहे हो, और एक बंदा है जिसको अभी हेल्प की ज़रूरत है, अगर हम उसको वो हेल्प प्रोवाइड कर देते हैं तो उसकी जान बच जा सकती है। तो हमने उसको प्रायोरिटी देनी है, ना कि उसको जो कि बिल्कुल मरने वाली हालत में और अब उसकी जान मतलब 99% चांसेस है कि वो मर जाएगा। एक बंदा है जिसके 1% चांस है कि मरेगा और आप उसकी उसके ऊपर टाइम वेस्ट करेंगे या उस बंदे के ऊपर। तो triage is helpful for that. तो इसमें क्या होता है, process of determining the priority of patient's treatment based on severity of the condition. जितनी ज़्यादा सिवेरिटी होगी उतनी उसकी बेस पे हम देखेंगे। ठीक है, तो जो है हम एफिशिएंटली ट्रीट करते हैं। और ये हमारे पास ट्रायर से वर्ड निकला है जिसका मतलब होता है सेपरेट, शिफ्ट और सिलेक्ट। ठीक है, अब बहुत सी स्कीम्स होती हैं इसकी। सबसे पहले Triage सीव होती है जिसमें डेड को रखा जाता है from the walking and walking from the injured, उनको सेपरेट किया जाता है, सॉर्ट किया जाता है। और सॉर्ट कैसे करते हैं, फोर ग्रुप्स में करते हैं। ठीक है, सॉर्ट में हम क्या करते हैं कि रेड रेड लगाते हैं कैटेगरी वन में, yellow category two, green category three और ब्लैक कैटेगरी फोर। ठीक है, अब जो है ना रेड वो हम किसको देंगे, जो बिल्कुल क्रिटिकल है। ठीक है, और उनके लिए हम वेट नहीं कर सकते, उनको हम क्या करेंगे, रेड लगा देंगे लेबल। ठीक है।
और जो अर्जेंट सीरियस इंजरी है लेकिन उनके लिए हम थोड़ा सा वेट कर सकते हैं, उनको येलो लगा देंगे, ठीक है। अब जो लेस सीरियस इंजरीज़ हैं और ठीक है, उनको डिले करने से कोई मसला नहीं है तो हम उनको ग्रीन दे देंगे। और जो कि अब जिनका सर्वाइवल नहीं हो सकता और वो बिल्कुल मर गए हैं तकरीबन, उनको हम ब्लैक दे देंगे। तो black is for the dead और रेड होगा फॉर the कि जिनको अर्जेंट अभी ज़रूरत है, can not wait, yellow can wait, और ग्रीन, ठीक है, उनको हम डिले कर सकते हैं, ठीक है। और not serious, less serious injuries होती हैं। तो इस तरह से हम जो है ये करते हैं। अब इसके UQs डिस्कस करते हैं, then we will end this chapter. वैसे ये बुक से एंड हो गया। देखिए आफ्टर अ क्रॉस फायर क्या हुआ कि ये हमने पहले डिस्कस कर लिया है। अब आपका फर्स्ट फर्स्ट स्टेप रिसेप्शन पे क्या होगा, कॉन्शियस है, उसको ब्लीडिंग वूंड है लेफ्ट थाई पे, टैक्सी ड्राइवर है, इमरजेंसी में आपके पास आया है, तो सबसे पहले वो जो ब्लीडिंग वूंड है उसको आपने कंट्रोल करना है ना। तो पहला स्टेप क्या होगा, स्टॉप the bleeding. किस तरह से आप प्रेशर अप्लाई करेंगे, ठीक है, प्रेशर अप्लाई करने करेंगे या टॉर्निकेट, इन दोनों चीज़ों से हम क्या करेंगे, ब्लीडिंग को स्टॉप करेंगे। फिर हमारे फोर स्टेप्स ऑफ मैनेजमेंट क्या होते हैं कि पहले हमने ATLS guidelines को फॉलो करना होता है, फिर हमने जो है वो आईवी लाइन पास करनी होती है, फ्लूइड्स देने होते हैं, वाइटल्स मॉनिटर करने होते हैं, ब्लड ग्रुपिंग करनी होती है, ब्लड अरेंज करना होता है। ट्रीटमेंट हम फाइनली क्या करेंगे कि जब पेशेंट जो है हीमोडायनेमिकली स्टेबलाइज हो जाएगा, उसकी A B C D E सारा कुछ ठीक हो जाएगा, उसके बाद हमने क्या करना है कि उसको एनाल्जेसिया प्रोवाइड करना है, एंटीबायोटिक्स प्रोवाइड करना है। उसके बाद हम फ्रैक्चर्स को देखने के लिए एक्सरेज करवाएंगे, बोन के फ्रैक्चर्स को देखने के लिए एक्सरे करवाएंगे। उसके बाद जो वूंड है उसको हम साफ़ करेंगे। वूंड साफ़ करने के बाद क्या करोगे, डिब्राइडमेंट करोगे डेड टिश्यू की, उसके बाद आप हीमोस्टेसिस सिक्योर करोगे, ठीक है। तो क्या करना है, पहला स्टेप आपने ब्लीडिंग स्टॉप करनी है प्रेशर से या टॉर्निकेट से। Four steps of management ATLS है, आईवी लाइन है, वाइटल्स मॉनिटरिंग है, ब्लड ग्रुपिंग है और ब्लड अरेंज करना है। ट्रीटमेंट फाइनल क्या होगा कि हीमोडायनेमिकली जब पेशेंट स्टेबलाइज हो जाएगा उसको एनाल्जेसिया प्रोवाइड करेंगे, एंटीबायोटिक्स देंगे, एक्सरेज करेंगे for the bone fracture, wound clean करेंगे, डिब्राइडमेंट ऑफ डेड टिश्यू करेंगे और उसकी हीमोस्टेसिस सिक्योर करेंगे, ठीक है। फिर आता है सेवनटीन ईयर्स ओल्ड जो है ना, we have a person, ठीक है, जो कि इमरजेंसी पे आया है और मल्टीपल लेसरेशन फोर आर्म पे है और स्वेलिंग है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो उसको जो है हमने ATLS के मुताबिक जो है ना गाइडलाइंस के मुताबिक हम करना है। सबसे पहले हम उसकी जो है प्राइमरी सर्वे करेंगे, सेकेंडरी सर्वे, टर्शरी सर्वे करेंगे, ठीक है। उसमें सारा वो उसकी जो ब्लीडिंग है उसको कंट्रोल करेंगे, वो सब कुछ, ठीक है। उसके बाद आ जाता है ये वाला नेक्स्ट क्वेश्चन कि फिफ्टीन ईयर्स ओल्ड जो है ना आ, क्या है, मोटरसाइकिलिस्ट है, इसमें भी आपने ATLS approach के मुताबिक करना है। मैं बता देती हूँ, फिफ्टी फोर ईयर्स ओल्ड, जो उसके बाद सुसाइड बॉम्ब का वाला जो है, इसमें उन्होंने पूछा हुआ है कि आ, How you manage these casualties ठीक है? बॉम्ब है ना तो उसमें पचास लोग मर गए हैं और वन फिफ्टी इंजर्ड हैं, ठीक है? इसका मतलब यहाँ पे आपने Triage करना है। तो अकॉर्डिंग टू Triage आप इसकी जो है ना मैनेजमेंट करोगे। Triage क्या होता है? It is a quick survey to categorize the injured on the basis of degree of severity ठीक है? डिग्री ऑफ सेवेरिटी के बेसिस पे इंजर्ड को आप कैटेगराइज करते हो क्विक सर्वे के थ्रू। कैटेगरी वन में आप क्रिटिकल और कैन not wait में रखते हो, जिसमें for example airway obstruction haemorrhage है, उनकी प्रॉम्प्ट इंटरवेंशन आपको चाहिए होती है, ठीक है? जिसमें आप रेड लेबल कर देते हो। फिर कैटेगरी टू जो होती है, जिसको आप येलो देते हो, दे अर्जेंट सीरियस इंजरी होती है, वो तीस मिनट से ज़्यादा वेट नहीं कर सकते। कैटेगरी थ्री में आप ग्रीन लेबल करते हो लेस सीरियस इंजरीज़ को, और डिले जो है हम कर सकते हैं थोड़ा सा, ठीक है। उसके बाद कैटेगरी फोर जो है, these are expectant severe multi systemic injury होती है, सर्वाइवल is not likely, तो उनको आप ब्लैक दे देते हो। इसके मुताबिक Triage के मुताबिक आप करोगे और फिर फॉलो करोगे ATLS guidelines, ठीक है। मतलब इसमें आप Triage ज़रूर ऐड करोगे। बाकी ये जो फिफ्टी फोर ईयर्स ओल्ड वाला है, इसमें उन्होंने कहा है कि प्री हॉस्पिटल मैनेजमेंट आप क्या करोगे। देखें उसको जो है पेनिट्रेटिंग वूंड है और उसकी बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है, तो इस केस में आपने ब्लीडिंग कंट्रोल करनी है हॉस्पिटल आने से पहले। तो apply pressure on the bleeding site, ठीक है। उसके बाद इमोबिलाइज करेंगे सर्वाइकल स्पाइन को, पेशेंट जो है उसको मस्ट बी रिस्ट्रिक्टेड, ठीक है। उसका जो है मतलब एक जगह उसका मोबिलाइज नहीं होने देना, उसको बिल्कुल स्पाइनल स्पाइन कॉर्ड जो है ना वो भी उसकी बिल्कुल स्टेबल होनी चाहिए। उसकी एयरवे सिक्योर करेंगे, उसकी वेंटिलेशन जो है इंश्योर करेंगे। उसके बाद हम पॉजिटिव प्रेशर नहीं देंगे, ठीक है। तो ये सारा कुछ जो है ना हम प्री हॉस्पिटल मैनेजमेंट उसकी वूंड के ऊपर बेसिक हमारा होगा कि पेशेंट को एयरवे वेंटिलेशन और उसकी सर्वाइकल स्पाइन इमोबिलाइज होनी चाहिए, ब्लीडिंग साइड कंट्रोल होनी चाहिए, कोई ब्लीडिंग नहीं होनी चाहिए, कोई पॉजिटिव प्रेशर नहीं होना चाहिए, और बाकी आपका ATLS guidelines होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आता है प्राइमरी सर्वे एंड रिससिटेशन से कि एक कपल है और वो जो इमरजेंसी रूम में आए रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट के बाद, हस्बैंड जो है उसको ठीक है, हस्बैंड मर गया था, लेकिन वाइफ जो है वो डिप्रेस्ड कॉन्शियस लेवल में है, ठीक है। तो प्राइमरी एंड सेकेंडरी सर्वेज हमने किए और उनको हमने कंजर्वेटिवली मैनेज किया। आपने उनको ट्राई मॉडल डिस्ट्रीब्यूशन बतानी है डेथ की, ठीक है, डेथ की along with the cause in each group, ठीक है। ट्राई मॉडल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होती है? प्री हॉस्पिटल डेथ होती है, अर्ली हॉस्पिटल डेथ होती है और जो है ना लेट हॉस्पिटल डेथ होती डेथ होती है, ठीक है। प्री हॉस्पिटल और अर्ली हॉस्पिटल और लेट हॉस्पिटल, ठीक है। प्री हॉस्पिटल डेथ होती है ब्लीडिंग की वजह से, ठीक है। अर्ली हॉस्पिटल डी जो होती है वो ब्लीडिंग प्लस ब्रेन इंजरी की वजह से होती है, ठीक है। और लेट हॉस्पिटल जो होती है ये मल्टी ऑर्गन फेलियर की वजह से होती है, ठीक है? तो ये हमारी होती हैं अकॉर्डिंग टू मतलब ट्राई मॉडल डिस्ट्रीब्यूशन जो होती है। ये, इसकी मैं आपको दिखाती हूँ ट्राई मॉडल डिस्ट्रीब्यूशन। ये देखिए हमने थ्री पार्ट्स पे इसको डिवाइड किया हुआ है। देखिए जो प्री हॉस्पिटल डेथ है वो वन ओवर से थ्री आवर्स के दरमियान में हो रही है। ठीक है मतलब शुरू वाले जो वन आवर है उसके दरमियान में हो रही है, जिसमें लेसरेशंस जो है उनकी वजह से जो वहाँ पे ब्लीडिंग है उसकी वजह से डेथ हो रही है। ठीक है, फिर जो है ना हॉस्पिटल डेथ है जो कि मतलब इस दौरान हो रही है जिसमें ब्रेन की कोई प्रॉब्लम है लाइक एपीड्यूरल सबड्यूरल हेमरेज हो गया हीमोन्यूमोथोरैक्स पेल्विक फ्रैक्चर्स इनकी वजह से हो गया एब्डोमिनल इंजरीज की वजह से। और जो लेट है लेट हॉस्पिटल डेथ देखें सेप्सिस मल्टी ऑर्गन फेलियर की वजह से हो रही है। तो ये हमारा ट्राई मॉडल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डेथ होता है। उसके बाद वो कह रहे हैं कि four adjuncts to primary survey. Primary survey के साथ साथ आप क्या करोगे? प्राइमरी सर्वे में होता है ना कि A B C D E हम करते हैं, उसके साथ साथ आप क्या चीज़ें करवाते हो? उसके साथ साथ आप ब्लड टेस्ट करवाते हो, सी बी सी करवाते हो, क्रॉस मैचिंग करते हो ब्लड की, एल एफ टीज़ करवाते हो, ब्लड ग्लूकोज लेवल चेक करवाते हो, पल्स ऑक्सीमेट्री करवाते हो, ए बी जीज़ करवाते हो। ये हार्ट के लिए आप ई सी जी करवा लेते हो। इसके अलावा two wide wide bore cannula जो है वो इन आई वी फ्लूइड्स के लिए इंसर्ट कर देते हो, यूरिनरी और गैस्ट्रिक कैथेटर्स इंसर्ट कर देते हो, सर्वाइकल स्पाइन का रेडियोग्राफ ले लेते हो, चेस्ट और पेल्विस का रेडियोग्राफ ले लेते हो। मतलब इसमें आपने C B C, L F Ts, R F Ts, cross matching of blood, blood glucose करवा लिया, लंग्स के लिए पल्स ऑक्सीमेट्री, ए बी जीज़ करवाए, हार्ट के लिए ई सी जी करवाई और वाइड बोर कैनुलास लगा दिए, यूरिनरी और गैस्ट्रिक कैथेटर्स लगा दिए और radiographs of the cervical spine, chest and pelvis ले लिया। तो ये आपके एडजंक्ट्स होते हैं ऑफ द प्राइमरी सर्वे। ठीक है, ये आपको इस पिक्चर में भी नज़र आ रहे हैं vital signs, E C G, A B Gs, urinary output, pulse oximeter and carbon dioxide, urinary and gastric catheters. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, heart beat core of A T L S system comprises A B C D E of trauma care. What do you understand by mnemonic A B C D E? तो बहुत आसान है, देखें, A for airway and cervical spine stabilization, B for breathing and ventilation circulation, C for circulation and haemorrhage control, D for disability and neurological assessment, E for exposure environment control. ठीक है, तो प्राइमरी सर्वे में क्या होता है, identify and treat the cause killing the patient. ठीक है, <clears throat> एयरवे, उसके बाद वो कहते हैं अच्छा, उसके बाद क्या होता है, airway management with cervical spine control में हम क्या करते हैं उसको आपने डिस्क्राइब कर देना है कि उसमें हम क्या करते हैं, अगर पेशेंट कॉन्शियस है तो उसकी पेशेंट का नाम पूछना है और उसको जो है देखना है कि वो रिप्लाई करता है कि नहीं। अगर पेशेंट अनकॉन्शियस है तो आपने क्या करना है, उसकी एयरवे को देखना है, उसको जो है वो सक्शन ऑफ डेब्रिस करना है और उसके लिए जो है वो उसका जो है वो क्या करना है कि चिन लिफ्ट करना है जॉ थ्रस्ट करना है ईटीटी डाल देनी है क्रिकोथायरॉटमी करनी है डिपेंडिंग ऑन पेशेंट कंडीशन और फिर उसको रोल रोल आउट करना है, ठीक है लॉग रोल करके उस टेक्निक से उसकी सारी स्टेबलाइजेशन करनी है स्पाइन की और उसको हॉस्पिटल ले जाना है, ठीक है। तो उस दौरान ब्रीदिंग एंड वेंटिलेशन होती है, उसमें हम जो है वो नेक और चेस्ट को एक्सपोज करते हैं, चेस्ट की एग्जामिनेशन करते हैं, इंस्पेक्शन, पैल्पेशन, परकशन, ऑस्कल्टेशन और फिर हम जो है वो six life threatening thoracic conditions को जो है वो आ, सारा ठीक करते हैं। उसमें हमने कौन कौन सी देखी थी? एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन, टेंशन न्यूमोथोरक्स, जिसके लिए हम नीडल इंसर्शन करते हैं और चेस्ट ट्यूब जो है वो डाल देते हैं। उसके बाद मैसिव न्यूमोथोरक्स के लिए हम सर्कुलेटरी सपोर्ट करते हैं, इंट्यूबेशन करते हैं। ओपन न्यूमोथोरक्स के लिए चेस्ट ट्यूब इंट्यूबेशन और ड्रेसिंग करते हैं फोर साइड्स पे। फ्लेल सेगमेंट के लिए जो है हम पल्मोनरी कंट्यूजन जो होती है उसमें पॉजिटिव वेंटिलेशन देते हैं। कार्डियक टेम्पोनाड के लिए पेरिकार्डियोसेंटेसिस करते हैं। फिर सर्कुलेशन और हेमरेज कंट्रोल में हम ब्लड लॉस चेक करते हैं, पल्स लेते हैं, बीपी लेते हैं, लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस चेक करते हैं, स्किन का कलर चेक करते हैं और फ्लूइड सपोर्ट देते हैं और बीपी को कंट्रोल करते हैं। फिर डिसेबिलिटी जो होता है उसमें न्यूरो न्यूरोलॉजिकल असेसमेंट करते हैं, उसमें हम ग्लासगो कोमा स्केल करते हैं, प्यूपिल का साइज़ असेस करते हैं, हेमीपरेसिस चेक करते हैं और आईसीपी जो है उसको चेक कर लेते हैं, इंट्राक्रेनियल प्रेशर को। उसके बाद एक्सपोजर इन्वायरमेंटल कंट्रोल होता है, उसमें पेशेंट का मेंटेन करते हैं टेम्परेचर ऑफ रूम, ठीक है। पेशेंट को जो है वो अनड्रेस करते हैं बाय कटिंग the clothes और उसके बाद हम उसकी ब्लैंकेट उसको कवर करने के लिए दे देते हैं, एसी को टर्न ऑफ रखते हैं। फिर हम सेकेंडरी सर्वे करते हैं। सेकेंडरी सर्वे में मैंने आपको बताया कि एम्पल होता है जिसमें allergies, medications, past illness, last meal exposure events करते हैं, हेड टू टो एग्जामिनेशन करते हैं। टर्शरी केयर में हम क्या करते हैं, डेफिनेटिव केयर प्लान होती है, उसमें पेशेंट को कंसर्न वार्ड में लेके जाते हैं और उसके लिए CT Scan करते हैं। अगर हीमोडायनामिकली स्टेबल पेशेंट है, अगर हीमोडायनामिकली अनस्टेबल है तो हम DPL करते हैं, डायग्नोस्टिक पेरिटोनियल लेवाज, या फिर फास्ट स्कैन करते हैं। इस तरह से हम जो है लेके चलते हैं। मैंने तो सारा चैप्टर आपको समरी बता दिया कि इस तरह से चलते हैं। फिर डेफिनेटिव केयर प्लान जो है उसमें से उन्होंने फास्ट का पूछा हुआ है कि फास्ट क्या होता है, तो वो आपने बताना है कि जो है ना यूजेस और इसके लिमिटेशंस पूछी हुई हैं। फिर ये जो मैंने आपको सारा बताया ना ATLS guidelines, इसको आपने किसी भी जो है ना ऊपर आपका जितना भी मैंने बताया था कि इसको ATLS guidelines के मुताबिक करना है, या आप किसी भी उसमें जो है ना इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आता है। और ये जो Triage वाला है ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। फास्ट का आप बता सकते हो कि it is focused assessment sonogram for the trauma और ये कंसील्ड हेमरेज के लिए हम करते हैं। पोर्टेबल hand held ultrasound होता है और एवेल्यूएशन ऑफ करते हैं पेशेंट्स की जिनको थोरैको एब्डोमिनल ट्रॉमा होता है, ठीक है। और ये जो है हमें बताता है कि जो है मतलब इसमें ना हम चार जगह पे चेक करते हैं right hypochondrium left hypochondrium sub xiphoid और हाइपोगैस्ट्रिक जिसमें हम hepatorenal angle splenorenal angle pericardium pelvis में डिटेक्ट करते हैं। अगर हम इनमें किसी में भी फ्लूइड नज़र आता है तो हम जो है जल्दी से जो है सर्जिकली एक्सप्लोर करते हैं पेशेंट को। अगर पेशेंट हीमोडायनामिकली स्टेबल होता है तो फिर हम फास्ट के बाद CT Scan करते हैं, ठीक है। फिर उन्होंने यूजेस बता बताने हैं आपने कि ये अर्ली डायग्नोसिस करता है नॉन इन्वेसिव होता है रैपिडली परफॉर्म किया जा सकता है रिपीटेबल है ninety eighty eighty nine to ninety eight eighty six to ninety seven percent sensitive है ट्रांसपोर्ट इसके लिए रिक्वायर्ड नहीं होती पेशेंट की, ठीक है। लेकिन डिसएडवांटेजेस क्या है ऑपरेटर डिपेंडेंट है बाउल गैस और सबक्यूटेनियस एयर डिस्टॉर्शन करता है और ये डायफ्राम बाउल और पैंक्रियाटिक इंजरीज को डिटेक्ट नहीं कर सकता, ठीक है। और इसकी इंडिकेशंस क्या होती हैं कि ये अनस्टेबल ब्लंट ट्रॉमा के अंदर हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये देखें बहुत अच्छा है airway with cervical spine control है रिजिड कॉलर सैंड बैग्स हमने लगा दिए उसको ऑक्सीजन दे दिया, ये आपको साइड पे नज़र आ रहा है, ठीक है। उसके बाद ब्रीदिंग एंड वेंटिलेशन के लिए आपने क्या करना है कि टेंशन हीमोथोरक्स हीमो न्यूमोथोरक्स इन सबको डिटेक्ट करना है, देखें, ठीक है। इन्होंने सारा बताया हुआ है आपको कि ट्रेकिया शिफ्ट हो गया हुआ है टेंशन हीमोथोरक्स में हीमो न्यूमोथोरक्स में ब्लड आपको दिखाया हुआ है फ्लेल सेगमेंट में जो है ये दिखाया हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपने सर्कुलेशन एंड हेमरेज कंट्रोल करना है, जिसमें आपके ये आईवी फ्लूइड्स आ जाएंगे। फिर disability including the brief neurological examination आपने करनी है, जिसमें आपका ये सारा पेशेंट जो है वो उसकी हम नीचे करेंगे ये वाली जी सी एस ग्लासगो कोमा स्केल के मुताबिक, ठीक है। एक्सपोजर इन्वायरमेंटल कंट्रोल में हमने के पेशेंट को देखें उसके क्लॉथ्स रिमूव किए हुए हैं और उसको ऑक्सीजन मास्क दिया हुआ है, उसकी सारा इन्वायरमेंटल कंट्रोल रखा हुआ है सब कुछ, ठीक है। ये भी प्राइमरी सर्वे है। अच्छा उसके बाद आ जाता है ये प्राइमरी सर्वे है, सेकेंडरी सर्वे डैमेज कंट्रोल है और ये सारा, ठीक है। पॉली ट्रॉमा है, प्री हॉस्पिटल है, ट्रांसपोर्ट की इमरजेंसी डिपार्टमेंट में ये सारा कुछ हमने किया। टीएलएस प्राइमरी सर्वे हम डिस्कस कर चुके हैं। पेशेंट को कंफर्टेबल रखना है, सारा चेक किया उसको। ये सेकेंडरी सर्वे है, हेड टू टो एग्जामिनेशन, ठीक है। तो ये कंसील्ड हेमरेजेस, कंसील्ड हमने जो एरियाज़ हैं जेनिटेलिया उनको भी ज़रूर देखना है। ये जो आपने ये जो है रेक्टल एग्जामिनेशन, डिजिटल रेक्टल, ये ज़रूर करनी है, ठीक है। इसमें न्यूरोलॉजिकल एग्जामिनेशन डिसेबिलिटी के लिए हमने सारी करनी है, मोटर, सिस्टमिक, सेंसरी, सारी एग्जामिनेशन। ये हमने जो है वो क्रेनियल नर्व्स की डिटेक्शन ज़रूर करनी है, ठीक है। स्पाइन स्पाइन कंट्रोल करना है, स्पाइन को स्टेबलाइज रखना है। सो ATLS की ये इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो हमने करनी है, इनके ऊपर आपने फोकस करना है। तो ATLS protocol सारा आना चाहिए, फास्ट स्कैन के बारे में आना चाहिए और Triage आना चाहिए। So this is all about this chapter ATLS. Next हम करते हैं हेमरेज एंड शॉक।